Back to my YouTube channel. आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ आठ Cooking Tips Jo khaane ko swadisht बनाती हैं। तो शुरू करते हैं, चलिए। सबसे पहले हम बिरयानी की बात करेंगे। बिरयानी के लिए प्याज फ्राई करते वक्त परफेक्ट ब्राउन कलर चाहिए तो थोड़ी सी चीनी डालें, इससे अच्छा ब्राउन कलर आएगा और अच्छे बिरयानी के लिए प्याज अच्छा होगा। इस तरीके से परफेक्ट ब्राउन कलर आपको मिल जाएगा बिरयानी के लिए। दूसरी टिप है, पूड़ी का आटा गूंथने के बाद थोड़ी देर फ्रिज में ज़रूर रख दें, इससे पूड़ियाँ कम तेल सोखेंगी और अच्छी बनेंगी। फिर पकौड़ियों में अरारोट या चावल का आटा मिला दें या मक्के का आटा मिला दें, इससे पकौड़ियाँ कुरकुरी बनती हैं बहुत और स्वादिष्ट भी बनती हैं। सॉफ्ट इडली अगर आपको बनानी हो तो सॉफ्ट इडली के बैटर में उबले हुए चावल मसल कर डालें, इससे इडलियाँ फ्लफ़ी बनती हैं और बहुत सॉफ्ट बनती हैं। ग्रेवी बनाते वक्त क्रीम नहीं है तो एक टीस्पून कॉर्नफ्लोर में को एक कप मिल्क में घोल कर डाल दें, इससे क्रीम जैसा, इससे क्रीम जैसा और hotel जैसी सब्जी बनेगी। ये क्रीम जैसा काम करेगा। चावल की खीर या उपमा बनाने के लिए हमेशा भारी तली वाले बर्तनों का यूज़ करें। मक्खन को गर्म करते हुए, करते समय तो ज़रा सा नींबू का रस मिला दें, मक्खन जलेगा नहीं। उसके बाद नेक्स्ट टिप है, रायते में हींग जीरा भून कर डालने की बजाय हींग जीरे का तड़का लगाएँ, इससे रायता बहुत स्वादिष्ट और अच्छा बनेगा।